हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Rahul K book summary video channel में। This is how you can become rich. Rich Dad Poor Dad book summary complete part one half. दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि मेरे द्वारा लिखी गई किताब The Personality Development आपको जरूर पढ़नी चाहिए। इस बुक में आपको काम में ध्यान न लगना, तनाव में रहना, आलस आना, अकेलापन लगना, दिमाग सक्रिय न होना और असफलता को अवसर में कैसे बदले, इसी तरह के बहुत सारे जवाब आपको इस बुक में मिल जाएंगे। बुक के बारे में और जानने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाए और वहां से इस बुक को खरीद सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूं जो कि robert kiyosaki की किताब Rich Dad Poor Dad पर आधारित है। robert kiyosaki ने ये किताब दस अध्यायों में लिखी है। एक एक करके हम सभी अध्यायों पर चर्चा करेंगे। इस किताब में लेखक हमें बताते हैं कि किस तरह से हमारे माता-पिता और समाज के लोग हमें धन के बारे में सोचना सिखाते हैं। हमारे माता-पिता और समाज जो कुछ भी हमें धर्म के बारे में बताते हैं वही हमारी सोच बन जाती है और धन के बारे में हमारी वही सोच हमें जीवन भर प्रभावित करती है। किताब में लेखक बताते हैं कि उनके दो पिता थे, एक जो उनके असली पिता थे जिन्हें वो पुअर डैड कहते हैं। वह बहुत पढ़े लिखे थे, उन्होंने बड़े बड़े यूनिवर्सिटी से अपनी पढ़ाई पूरी की थी, उनके पास पीएचडी की डिग्री थी और उन्हें कई बार पढ़ाई करने के लिए स्कॉलरशिप भी मिली थी। उनके दूसरे पिता जिन्हें वो रिच डैड कहते हैं, जो कि उनके एक बचपन के दोस्त के पिता थे, केवल आठवीं कक्षा तक पढ़े थे, फिर भी वो करोड़पति थे। उनके दोनों पिता अपने अपने कार्य क्षेत्र में ही कामयाब थी और अच्छे पैसे कमा रहे थे। उनके पुअर डैड असल में गरीब नहीं थे, अपने जीवन भर बड़ी बड़ी कंपनियों के लिए काम किया और अच्छा पैसा कमाया, लेकिन वे ज्यादा अमीर नहीं बन सके। उनका अपना कोई बिजनेस नहीं था और वह हमेशा दूसरों के लिए काम करते रहे। दूसरी ओर उनके रिच डैड केवल आठवीं पास थे, फिर भी उनके बहुत सारे बिजनेस थे। वह करोड़पति थे और हमेशा अपने बिजनेस के लिए काम करते थे। robert kiyosaki कहते हैं कि कोई व्यक्ति जीवन में कितना धन कमाएगा और कितना सफल होगा, ये सब उसके खर्च करने और निवेश करने की आदतों पर निर्भर करता है। लोग पैसे खर्च करने की आदतें अपने माता-पिता से सीखते हैं। यही कारण है कि गरीब लोग अपने पैसा खर्च करने की आदतों को बदल नहीं पाते और कभी अमीर नहीं बन पाते। दोस्तों, लेखक ने ये किताब दस अध्यायों में लिखी है, तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले अध्याय से। दोस्तों, लेखक ने इस बुक को दस चैप्टर्स में लिखा है और मैं ये सारे दस चैप्टर आपको लिए दो वीडियोस की सीरीज में लेकर आऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले चैप्टर से। Lesson one, the rich don't work for money. अमीर लोग पैसों के लिए काम नहीं करते। दुनिया में सभी लोग अमीर होना चाहते हैं लेकिन हो नहीं पाते क्योंकि वह बिजनेस करने के लिए जरूरी रिस्क नहीं लेते, यानी जोखिम नहीं उठाते। बिजनेस करने के लिए और अमीर बनने के लिए जोखिम उठाना जरूरी है।
मिडिल क्लास लोग हमेशा जोखिम उठाने से डरते हैं, इसलिए वो ना तो बिजनेस करते हैं और ना ही कभी अमीर होते हैं। अमीर लोग कभी जोखिम उठाने से नहीं डरते और वह पैसे कमाने के लिए रिस्क लेते हैं। फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है कि अमीर लोगों को कभी जीवन में मुश्किल नहीं आती। कई बार अमीर लोगों के बिजनेस भी अच्छे नहीं चलते, लेकिन ऐसी परिस्थितियों में भी वह हिम्मत नहीं हारते और अपनी गलतियों से सीखते हैं। ज्यादातर लोग विपरीत परिस्थितियों में हिम्मत हार जाते हैं और बिजनेस को बंद कर देते हैं। robert kiyosaki कहते हैं कि हमें बिजनेस में सफल होने के लिए सोच समझकर और बिना देर किए हुए फैसला लेना चाहिए। लेखक का एक बचपन का दोस्त था जिसके पिता को वह रिच डैड कहते थे। रिच डैड ने लेखक को सिखाया कि किस तरह आम लोग जीवन भर ऐसी नौकरियां करते रहते हैं जिन्हें वह जरा भी पसंद नहीं करते और ऐसे लोग कभी अपना बिजनेस शुरू करने की हिम्मत नहीं रखते। रिच डैड ने उन्हें समझाया कि औपचारिक शिक्षा नहीं बल्कि काम करने का तजुर्बा व्यक्ति का सबसे अच्छा टीचर होता है। ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जो अमीर बनने का सपना देखते हैं और उसके लिए शुरू से अंत तक की योजना बनाकर अपना बिजनेस शुरू करते हैं। ऐसे लोगों सिर्फ पैसा कमाने के लिए बिजनेस नहीं करते, वह लोगों को लंबे समय के लिए कोई अच्छा उत्पाद या सर्विस देते हैं जिसके बदले में उन्हें पैसा मिलता है। Lesson to the poor and middle class work for money, but the rich make money work for them. गरीब और मध्यम वर्गीय लोग पैसा कमाने के लिए काम करते हैं, लेकिन अमीर लोगों के लिए उनका पैसा काम करता है। गरीब और मध्यम वर्गीय लोग अपने धन का सही प्रबंधन करना नहीं जानते, इसीलिए वे जीवन में अमीर नहीं बन पाते। वह किसी भी काम का रिजल्ट उसी वक्त चाहते हैं। अगर वह कोई काम करते हैं तो वह पैसा कमाने के लिए इंतजार नहीं कर सकते, जबकि ज्यादातर बिजनेस में ऐसा नहीं होता। वह जितने भी पैसे कमाते हैं ज्यादातर उन्हें उसी वक्त खर्च कर देते हैं। अगर वह कुछ पैसे बचा भी लेते हैं तो उसे म्यूचुअल फंड जैसी योजनाओं में निवेश करते हैं जिसमें उन्हें धन का घाटा होने का डर रहता है। अगर किसी गरीब या मध्यम वर्गीय व्यक्ति को अपने वेतन से कुछ अधिक पैसे मिलते हैं तो वह जल्दी ही उससे कुछ न कुछ खरीद लेते हैं। ज्यादातर वह अपने घर का सामान खरीद लेते हैं और अगर कहीं से बड़ी रकम मिल जाए तो गाड़ी या नया घर खरीद लेते हैं। ऐसा करने के लिए उनका लिविंग स्टैंडर्ड तो बढ़ जाता है, लेकिन साथ ही साथ उनके खर्चे भी बढ़ जाते हैं। खर्चे बढ़ने से उनके पास निवेश करने के लिए पैसे नहीं बचते और लेखक robert kiyosaki कहते हैं कि बिना निवेश किए हुए कोई भी व्यक्ति अमीर नहीं बन सकता। गरीब और मध्यम वर्गीय लोग जीवन भर नौकरियां करते रहते हैं और अपने बच्चों को भी पढ़ाई करके नौकरी करने की ही सलाह देते हैं। robert kiyosaki ने ऐसे लोगों को रैट रेस का नाम दिया है। अमीर बनने के लिए व्यक्ति को बहुत कुछ सीखना पड़ता है, खास तौर पर बिजनेस और धन के बारे में। अमीर लोग हमेशा सक्रिय होकर काम करते हैं और बिजनेस में जोखिम उठाने से नहीं डरते। वह अपने पैसों को ऐसे ही बिजनेस में निवेश करते हैं जिसमें उन्हें आने वाले समय में अच्छा मुनाफा होने की उम्मीद हो। बिजनेस में पैसे को निवेश करने के बाद वह उसी बिजनेस से पैसा कमाते हैं। कुछ लोग कई तरह की निवेश योजनाओं में निवेश करते हैं और इस तरह से उनका पैसा उनके लिए काम करता है। अमीर लोग पैसे से पैसा कमाना जानते हैं, इसलिए उनका धन ही उनके लिए काम करता है।
Lesson three why teach financial literacy. आर्थिक शिक्षा क्यों जरूरी है? अमीर बनने के लिए बदलती हुई आर्थिक परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को ढालना बहुत जरूरी है। हमें धन कमाने के लिए आर्थिक शिक्षा लेनी चाहिए क्योंकि यह स्कूलों में कभी नहीं पढ़ाई जाती। आर्थिक शिक्षा में अकाउंटिंग एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। अमीर बनने के लिए आपको संपत्ति और देनदारी में फर्क पता होना चाहिए। आपको अपने स्रोतों को संपत्ति हासिल करने के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, न कि देनदारी। गरीब और मध्यम वर्गीय लोगों को संपत्ति और देनदारी में फर्क नहीं पता होता और भाई देनदारी को संपत्ति समझकर खरीद लेते हैं। अमीर लोग ऐसी गलती कभी नहीं करते क्योंकि वह संपत्ति और देनदारी के बीच के फर्क को अच्छी तरह जानते हैं। संपत्ति वह है जो आपकी अपनी है और जिसे आप धन कमाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। देनदारी का मतलब है कोई ऐसी चीज जिसे खरीदने के बाद हमारे ऊपर उसके पैसे देने की जिम्मेदारी होती है। आर्थिक शिक्षा में दो महत्वपूर्ण चीजें होती हैं जो हर उस व्यक्ति को पता होनी चाहिए जो अमीर बनना चाहता है। पहली profit loss sheet. Profit loss sheet आपकी आय और खर्चों की सूची होती है और इसमें आपके खर्चों के बाद बचने वाली कुल आय की गणना की जाती है। दूसरी बैलेंस शीट। बैलेंस शीट आपकी संपत्ति और देनदारियों की सूची होती है और इसमें कुल मूल्य की गणना की जाती है। गरीब और मध्यम वर्गीय लोगों की सबसे बड़ी समस्या यह है कि उनके खर्चे और देनदारियां उनकी आय और संपत्ति से अधिक होती हैं। ज्यादा धन उनकी आर्थिक परिस्थितियों को सुलझा नहीं सकता। जैसे जैसे किसी व्यक्ति की आय बढ़ती है तो उसका भरने वाला टैक्स भी बढ़ जाता है। इस बात को गरीब और मध्यम वर्गीय लोग नजरअंदाज करते हैं। फ्रेंड, अब मैं आपको घर और प्रॉपर्टी के बारे में कुछ जरूरी बातें बताऊंगा। ज्यादातर लोग लोन लेकर घर खरीदते हैं जो कि एक बहुत बड़ी देनदारी होती है। अगर कोई व्यक्ति घर खरीदने के लिए तीस साल का लोन लेता है तो उस लोन के खत्म होने से पहले ही वह एक नया घर खरीद लेता है। अब इस नए घर का लोन उसे अगले तीस साल तक चुकाना होता है। नया घर जिसे लोग अपनी संपत्ति समझते हैं, दरअसल लोन के रूप में उनकी देनदारी है। प्रॉपर्टी टैक्स आपको हमेशा भरना ही पड़ता है, चाहे आपने घर लोन पर खरीदा हो या बिना लोन के। होम लोन पूरा चुकाने के बाद भी आपको प्रॉपर्टी टैक्स भरना पड़ता है। प्रॉपर्टी की कीमत कम भी हो सकती है और उसके साथ आपकी संपत्ति की भी कीमत कम हो जाती है। घर में या प्रॉपर्टी में निवेश किया गया धन और किसी ज्यादा मुनाफे वाली योजना में निवेश नहीं किया जा सकता। लेखक robert kiyosaki ने रेंटल रियल एस्टेट में निवेश करके बहुत सा धन कमाया है। रेंटल रियल एस्टेट का मतलब है किसी प्रॉपर्टी को किराए पर देना और किराए के रूप में उससे धन कमाना। एक घर आपकी संपत्ति हो सकता है अगर वह आपको किराए के रूप में उसकी देखरेख और टैक्स के खर्चे से ज्यादा पैसे देता है या अगर समय के साथ उसकी कीमत बढ़ती है। A long term strategy that will lead to wealth. दोस्तों, चलिए मैं आपको अमीर बनने की एक दीर्घकालिक योजना बताता हूँ। यहाँ दीर्घकालिक का मतलब है लंबे समय तक चलने वाली योजना। अपने जीवन के शुरुआती दौर में, यानी जब आप धन कमाना शुरू करते हैं, अपना धन और समय संपत्ति खरीदने में निवेश करें, अपना समय और धन देनदारियों में निवेश ना करें। उसके बाद उस संपत्ति से धन कमाना शुरू करें और ज्यादातर मुनाफे को और संपत्ति खरीदने के लिए निवेश करें। जब आप बहुत सारी संपत्तियां खरीदने जो आपको अच्छा मुनाफा कमा कर दे, तब आप उस मुनाफे से एक अच्छा जीवन जीने के लिए कुछ देनदारियां खरीदें। अगर आपको ज्यादा मुनाफा मिल रहा हो तो उस मुनाफे को सोच समझकर अत्यधिक जोखिम वाले निवेश में लगाएं। अत्यधिक जोखिम वाले निवेश में जोखिम तो अधिक होता है, लेकिन मुनाफा भी बहुत बड़ा होता है। Lesson four, mind your own business. आपका व्यवसाय, जिसे आप अपनी नौकरी भी कहते हैं, आपके बिजनेस से बिल्कुल अलग है। आपको कभी भी अपनी आर्थिक सुरक्षा के लिए नौकरी पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। आपको बिजनेस करना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा संपत्ति बनानी चाहिए। किसी भी व्यक्ति की आर्थिक समस्याएं उसके जीवन भर दूसरों के लिए काम करने का नतीजा है। इसलिए गरीब और मध्यम वर्गीय लोगों के पास अपने जीवन के आखिरी दिनों में कुछ भी नहीं होता। गरीब लोगों के पास कोई संपत्ति नहीं होती, केवल देनदारियां होती है। मध्यम वर्गीय लोगों के पास थोड़ी सी संपत्ति होती है और बहुत सी देनदारियां जिन्हें वह संपत्ति समझते हैं, जैसे कि लोन पर खरीदा हुआ घर और घर का सामान। हमें अपने जीवन में जितनी हो सके उतनी संपत्ति खरीदनी चाहिए, जैसे कि प्रॉपर्टी और घर जिसे हम धन कमाने के लिए इस्तेमाल कर सकें। लेखक के रिच डैड ने उन्हें समझाया कि असली संपत्ति वही है जिससे आप पैसे कमा सकें, जैसे कि stocks, bonds, mutual funds, real estate property, copyrights, books, music, etc. आप इनमें से कोई भी ऐसी संपत्ति खरीद सकते हैं जो आपको पसंद हो, जैसे कि लेखक robert kiyosaki को रियल एस्टेट की प्रॉपर्टी खरीदना पसंद था, इसलिए उन्होंने बहुत सी प्रॉपर्टीज खरीदी और उन्हें किराए पर देकर बहुत सारे पैसे कमाए। अच्छा बिजनेसमैन वही होता है जो भावनाओं में ना बहकर सोच समझकर फैसला लेता है। लेखक robert kiyosaki मैं अपने दिल में अपनी किसी भी प्रॉपर्टी के लिए कोई भावनात्मक विचार नहीं रखे। वह हमेशा नई प्रॉपर्टीज को ढूंढते रहते थे और पुरानी प्रॉपर्टीज बेचकर नई खरीदते रहते थे, जिससे भी ज्यादा पैसे कमा सके। किसी भी बिजनेस में कामयाब होने के लिए जोखिम उठाना पड़ता है और कड़ी मेहनत भी करनी पड़ती है। ज्यादातर लोगों के बिजनेस पहले वर्ष में ही असफल हो जाते हैं, क्योंकि वह बिजनेस की शुरुआत में ही कुछ गलतियां करते हैं और उनमें अपने बिजनेस को लंबे समय तक चलाने के लिए दृढ़ता नहीं होती। हमें किसी भी बिजनेस को शुरू करने से पहले उसे लंबे समय तक चलाने की योजना बनानी चाहिए, जैसे कि लेखक robert kiyosaki ने अपने रियल एस्टेट बिजनेस में किया। इसलिए हमें बिजनेस करते हुए जोखिम उठाने से नहीं डरना चाहिए और उसे सफल बनाने के लिए उसकी पूरी जानकारी हासिल करनी चाहिए और लंबे समय की योजना बनानी चाहिए। दोस्तों, अगर आप कोई बिजनेस करना चाहते हैं और आपको उसकी जानकारी नहीं है तो आपको उसकी जानकारी हासिल करने के लिए उन लोगों की मदद लेनी चाहिए जो लंबे समय से उस बिजनेस को सफलतापूर्वक कर रहे हैं। ऐसा करने से जोखिम कम हो जाता है और बिजनेस के सफल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
Lesson five the history of taxes and the power of corporations. Taxes की शुरुआत कब हुई? जब लोगों को ये सिखाया गया कि अमीर लोगों को ज़्यादा पैसा कमाने का जुर्माना भरना चाहिए। शुरू में टैक्सेस का मतलब था कि जो भी व्यक्ति ज़्यादा पैसा कमाएगा वह जुर्माने के तौर पर उसका कुछ हिस्सा सरकार को देगा। टैक्सेस को अमीर लोगों के लिए बनाया गया था, लेकिन बाद में उसे मध्यम वर्गीय लोगों के लिए भी लागू कर दिया गया। शुरू में गरीब लोगों ने और मध्यम वर्गीय लोगों ने टैक्स प्रणाली को सहयोग दिया था। आज मध्यम वर्गीय लोग सबसे अधिक टैक्स देते हैं और अमीर लोग सबसे कम टैक्स देते हैं, क्योंकि अमीर लोग टैक्स बचाने के बहुत से तरीके जानते हैं। कॉरपोरेशन टैक्स हमेशा इनकम टैक्स से कम होता है, इसीलिए अमीर लोग अपना धन कॉरपोरेशन में निवेश करते हैं। कॉरपोरेशन को टैक्स के लिए कई तरह की छूट मिलती है। लेखक के रिच डैड कहते हैं कि अमीर लोग गरीब और मध्यम वर्गीय लोगों से ज़्यादा प्रतिभाशाली होते हैं और ज़्यादा मेहनत करते हैं, इसीलिए वह बिजनेस कर पाते हैं और उनसे ज़्यादा पैसे कमाते हैं। इसलिए रिच डैड कहते हैं कि अमीर लोगों को ज़्यादा इनकम टैक्स लगाना गलत है। देश की अर्थव्यवस्था में जो भी परिवर्तन होते हैं, अमीर लोग अपने आप को उनके मुताबिक ढालते हैं। वह मेहनत करके पैसा कमाते हैं, इसलिए वह सरकार से टैक्स बचाने के नए तरीके ढूंढ लेते हैं। लेखक कहते हैं कि अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको भी अपने देश के टैक्स प्रणाली को समझना होगा और टैक्स बचाने के तरीके ढूंढने होंगे। दोस्तों, आपको इस किताब की समरी कैसी लगी, नीचे कमेंट करके बताएं। अगर आप किसी किताब की हिंदी में समरी चाहते हैं तो वो भी नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, हम जरूर उसकी समरी का वीडियो बनाएंगे। लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।